देखिए Redmi 15000 के अंदर Redmi 13 5G को लॉन्च किया है। दो वेरिएंट के साथ लॉन्च हुआ है, एक six G B one twenty eight G B fourteen thousand rupees में और एक eight G B one twenty eight G B fifteen thousand five hundred rupees में लॉन्च किया है। इस फोन में ना L P D D R four X RAM और U F S two point two storage type है। आज इस वीडियो में Redmi 13 5G का प्रोस एंड कॉन्स के बारे में बात करूंगा। सबसे पहले कुछ अच्छा चीजों के बारे में बात करते हैं। पहला पॉजिटिव पॉइंट, इसका डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी। डिजाइन काफी अच्छा है, बहुत सारे लोगों को पसंद आएगा। ग्लास बैक के साथ आता है, प्रीमियम फील देता है। देखिए ग्लास बैक मुझे काफी अच्छा लगता है। बाकी आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताना कि बजट के अंदर ग्लास बैक अच्छा है या पॉलीकार्बोनेट। दूसरा पॉइंट, इस फोन में फुल एच डी प्लस डिस्प्ले है, 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी दिया है, लेकिन इस फोन में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन भी देखने को मिलता है। 15,000 के अंदर इसके डिस्प्ले से दोस्तों मुझे कोई भी शिकायत नहीं है। फुल एच डी होने की वजह से दोस्तों मूवी वगैरह जब आप लोग देखोगे मजेदार एक्सपीरियंस मिलेगा। ऊपर से 120 हर्ट्ज का जो रिफ्रेश रेट है वो स्मूथ एक्सपीरियंस भी देगा। तीसरा चीज, इस फोन में I P fifty three का रेटिंग दिया है, थोड़ा सा पानी का छींटा वगैरह गिर जाए फोन सही सलामत रहेगा। इवन दोस्तों इस फोन में स्मार्ट वाटर टच का ऑप्शन है। बेसिकली डिस्प्ले के ऊपर अगर आप पानी का छींटा वगैरह गिराते हो उसके बाद भी फोन इस्तेमाल कर पाओगे। जनरली फोन काम नहीं करता है, पानी हटाने के बाद ही काम करता है, लेकिन ये फोन काफी अच्छा काम किया है। चौथा पॉइंट, अपडेट। दो साल का सॉफ्टवेयर अपडेट और चार साल का सिक्योरिटी अपडेट भी मिलेगा। Redmi ये भी बोला है 36 मंथ तक दोस्तों हैंग फ्री एक्सपीरियंस मिलेगा। हम लोग कुछ दिनों तक एक्सट्रीम लेवल में जाके टेस्ट करेंगे और डिटेल रिव्यू आएगा दोस्तों इसी चैनल में। आप लोग क्लियर हो जाओगे वो वीडियो देखने के बाद हैंग है कि नहीं, थोड़ा सा इंतजार कर लो। अब चलो कुछ कमियां के बारे में बात करते हैं। सबसे पहला पॉइंट, इस फोन में हाइब्रिड सिम स्लॉट दिया है, डेडिकेटेड होना चाहिए था। दूसरा पॉइंट, प्री इंस्टॉल बहुत सारे बेकार एप्लीकेशन आता है दोस्तों, जिसको अनइंस्टॉल तो कर पाओगे, लेकिन अगर आप लोग अनइंस्टॉल नहीं करते हो आपको नोटिफिकेशन भेजकर बहुत परेशान करेगा और कभी कभार एड भी शो होता है। तीसरा कमियां, इस फोन में सिंगल माइक्रोफोन दिया है, नॉइस कैंसिलेशन माइक्रोफोन होना ही चाहिए था, कम से कम इस प्राइस में तो हम लोग ये एक्सपेक्ट करते हैं। चौथा पॉइंट, इस फोन में ना सिंगल स्पीकर दिया है। Redmi या पोको आप देख लो, हर एक फोन में ना डुअल स्पीकर ऑफर करता है, लेकिन पता नहीं क्यों Redmi इस फोन से दोस्तों जो डुअल स्पीकर आता था उसको गायब ही कर दिया है। रहना चाहिए था डुअल स्पीकर। अगर आप लोग 14,000 रुपीस के हिसाब से देखोगे ओवरऑल एक पैकेज वाला स्मार्टफोन है, जिसमें बैटरी भी अच्छा है, फास्ट चार्जिंग एडाप्टर भी देखने को मिलता है, एवरेज परफॉर्मेंस निकाल के देता है, कैमरा भी इसका एवरेज है, डिजाइन भी काफी अच्छा है, I P fifty three का रेटिंग है। तो ओवरऑल पैकेज वाला स्मार्टफोन है। 14,000 प्राइस है, लेकिन ऑफर वगैरह लगाकर 13,000 रुपीस में मिल जाएगा। अगर आप Redmi के फैन हो या आप Redmi के फोन खरीदना पसंद करते हो, इसके पास एक बार जरूर चेक करना। मैं तो कहूंगा रुक जाओ दोस्तों, हमारे फुल रिव्यू वीडियो बहुत जल्द आ रहा है, वो वीडियो देखने के बाद आप लोग क्लियर हो जाओगे ये फोन आपके लिए सही रहेगा कि नहीं। बाकी आप लोग कमेंट बॉक्स में बताओ इसको आप लोग परचेस करने वाले हो कि नहीं, और अभी तक लाइक नहीं किए तो क्या कर रहे हो यार, जल्दी लाइक दबाओ और चैनल को सब्सक्राइब भी करो। मिलते हैं अगले एक फ्रेश वीडियो में।